नाई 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 शायद तु मुझे जानता नहीं है तु एक बिगड़ा हुआ रईजादा है और नाम है राहुल अरे ये तो जानता है फिर भी तेरी ये जुर्रत जब अपने मुल्क की लड़की अंजान मुल्क में आप से मदद मांगे तो उसकी मदद करना हमारा फर्ज है दोस्त क्या हां? मुझ पर हाथ उठाएगा उससे मसला हल नहीं होगा और उलच जाएगा कुछ पल बैट कर बात करते हैं हल निकल आएगा यू लगता है तेरे इन भाड़े के टट्वों को मेरी बात समझ में नहीं आई समझाने की शुरुआत करूँगा मैं इस चिकने से एक पंच पड़ते ही हवा में उड़ेगा और ठीक पांच सेकेंड बात जमीन पर गिरेगा इससे उस हीरो को जोशा जाएगा वह मुझे हमला करने आएगा और मैं उसे एक किक मारूंगार वह उड़ता वा जाके दीवार पर टकराएगा अब पीशे कड़े इस बाडी बिल्डर का खून उबाल मारेगा इसमें ताकत तो भरपूर है लेकिन ये नहीं जानता कि जंग जीतने के लिए दिमाग की जरूरत भी होती है बस एक हाथ और इसका खेल खत्म उसके बाद तिरे बाकी के लड़के बिना सोचे समझे मुझ पर हमला करेंगा तुझे लग रहा होगा कि मैं सिर्फ बातों का शेर हूँ देखना चाहता है कि शेर में कितना जिग्रा है मेरी एक लाट पड़ते ही तेरी गाड़ी का यह हश्र हो गया आप सुच लिए तेरा क्या हाल होगा इसलिए कह रहा हूं मारा मारी छोड़ प्यार से बात करते हैं नफरत अटाओ प्यार जगाओ क्या बोलता है रहाल यह वाल यह वाल जोट तोस्त उसमें ऐसा क्या कहा यह था प्यार दो ओव नौ वह गुण ख्रेजी शुक्रिया मैं हो मांसा हाई मेरा नाम जै आप नहीं होते तो पता नहीं क्या नहीं होती भूल जाओ तुम मुंबई से हो ना नहीं मैं कोलाद से हूँ हाइद्राबाद से कुछी दूरी पर है अच्छा कोलाद एनिवे जो हुआ उसे जहन से निकाल दो और आगे बढ़ो गौनाइट कीप स्माइलिंग तुझे उस लड़की से मुलाकात की एक हफता हो चुका है फिर भी उसके खयालों में खोई हुई है उसे अपने जहन से निकाल दे लड़कों को तो जानती ही है अगर गलती से उसके सामने आ देए ना तो पहचानी का तक नहीं लड़कों की तो फितरत ही ऐसी होती है मत सूच उसके बारे में यह वही है अरी तुम यहां तुम क्या यही कहीं रहती हो अ उस रात मैने तुम्हें रात में अंधेल में कहा छोड़ा था मुझे याद नहीं आ रहा है और तुमने मुझे शुक्रिया भी का था येस और तुमने क्या ना मदाय था अ आ मांसा, मांसा, राइट, इसे कहते हैं कॉंसिदेंस, मेरी बाइक ठीक तुम्हारे घर के सामने आके बिगड़ती है, बित्टफाक है ना, अजी ही बित्टफाक है, हाँ, कौन, ओ, एक मिनट बाइक, तो, कैसी हो तुम, अच्छा मसा कर लेते हो, बाइक तो ठीक है, अरे यार, हाँ, कभी-कभी हो जाता है, ये भी इत्टफाक है, अक्सर एस इत्टफाक तो होते रहते हैं, हाई ब्यूटिफुल्स, आम जय, पता है, तुम्हारा नाम जय है, इसने बताया था, तुम्हों मिस् तुमने इनसे मेरा जिकर कर दिया, that's, that's so sweet of you, कॉफी, जाओ, ये बाकियों की तरह नहीं है, तुम्हारे लिए यहां तक आ गया, कम ओन गर्ल्स, देखो, आप तो पाइक भी ठीक हो गई है, किसी और दिन, ये जय है ना, हाँ, ये तो अभी तक यही है, हाई, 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 ये गर्ल्स, इतनी गर्मी में कॉफी कॉन पीता है, मैं भी ना, हाँ बार दिनर, क्योंना हम दिनर कर लो तो पुटाएं, माफ करना जय, मुझे शॉपिंग करनी है और घर की सफाई भी करनी है, तो किसी और दिन मिलेंगे, किसी और दिन, बेबी दिन तो यही है, सश्मा, तुम्हारा ध्यान कहा है, मैंने तुम्हे उसे वहां रखने क Below March, मांसा आती होगी मांसा अरे तुम कहां रह ग lasciy थी ने तुम्हाने लिए क्या के किया है, मैंने पुरे घर को चमका दिया, तुम जाकर रेडियो कराओ, उसके बाद हम तुम्हारा पसंद दिदा पनी टिक्का खाएंगी माफ करना मांसा, इसने कहा कि मैं घर साफ कर दूँगा, बतले में मुझे मांसा के थोड़ी सीक्रेट्स बताना, तुम एने थोड़ी सी सीक्रेट्स बता दिये हाँ, तुम्हें खाना खाना पसंद है, घुमना पसंद है, डांस करना पसंद है, और A.R. एमान का म्यूजिक पसंद है, कसम से, और कुछ नहीं पता चलो, कमान तैयार हो, जहाँ भूख लग रही है लाज जवाब गिनर था गुनाइट, बाबाई तुम कल क्या कर रही हो, कल हम सब लोगों का बीच पर जाने का इरादा है, अगर तुम्हारा मूड हो तो तुम भी आ सकती हो, हाँ, समझ गया, किसी और वक्त, ठीक है, कोई बात नहीं, कल में सुबह तुम्हारे घर के पास से निकलूँगा, अगर तुम्हारा दिल करे तो आ नहीं, जय, सबसे हसीन लम्हा, काश ये लम्हा यही ठहर जाए, क्या ऐसा हो सकता है, यखिनान हो सकता है, मांजा, क्योंकि हमारे फैसले हमारे ही हाथ हमें होते हैं, ऐसा नहीं है, जय, मेरी जिंदगी की दोर किसी और के हाथ में है, मेरा परिवार, मेरा गाउँ, वहां का माहौल बहुत अलग है, लड़ाई जगडे के सिवा उन्हें कुछ नहीं आ था, प्यार, मोहबबत, रिष्टों की एहमियत, उन्हें कुछ पता नहीं, मेरे लिए इतना ही काफी है, कि पढ़ाई लिखाई के लिए, उन्होंने मुझे इंडिया के बाहर भेजा, इस खाइश को मानने के बाद, मुझे नहीं लगता कि वो मेरी, किसी भी और खाइश को पूरी करेंगे, लेकिन तुम से मुलाकात के बाद, पहली बार मुझे समझ आया कि, असल में खुशी होती है, लेकिन ये खुशी मेरे नसीब में नहीं है, तो खुश रहने में तकलीफ ही क्या है मानसा? से लेकान के में लेकित है मेरे आज के जमाने में तो लोग विदेश पढ़ने जाते हैं, लेकिन तुम वहां से यहां पढ़ने आयो हो दास्ता थोड़ी लंबी है सर यह रोक, रोक यह रोक यह रोक पकड़ा भाई अरे मैं मेरा रोल नंबर भूला, तो तुछे बतारा चाहिए थारा इससे बचके रहना, यहां पर इसका राज चलता है, फिछरे हफते इसने मुझे भी बहुत मारा था अगली बार रोल नंबर भूला ना, तो तेरा रोल काट दूँगा यह पूर्णा की धांदली दिन बादिन बढ़ती जा रही है, अगर ऐसे चलता रहा तो कॉलेज से अपना रुसूख बिलकुल खत्म हो जाएगा, अब तो उसका टकला फोड़ना ही पड़ेगा ए लल्ले तो गल्ले से चिल्लर निकाल और बाबु भाई की दुकान से तलवार खरीद डाल, आज उसकी मुलाकात माथ के फरिष्टे से करवाएंगे और उसका गेम बजाने के बाद वेकेशन पे जाएंगे और वहाँ जागा तो को नहीं है अब कोई भी हो होता रहाम को गया पूर्णा को मैं देख लूँगा उसे मेरे हवाले कर दो मैं उसका टकला फोड़ने आएंग और फोड़के ही जाओंगा तू सिर्मत गुसा ने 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 तुम्हें मेरी बात समझ में ने एक मिट रोको जो भी टॉस जीतेगा पूर्णा उसका हुआ पूर्णा कोई ट्रोफी है जिसके लिए टॉस उड़ेगा पूर्णा सिर्व मेरा तेकी बोरिव जला शांती रख चले काम करते हम दोनों मुकाबला करते हैं जो जीतेगा वो पूर्णा का ढोल बजाए अब जब मैं जीती गया हूं तो मुझे मेरा इनाम लेने दो तुम्हें देखकर कोई अंदाजा नहीं लगा सकता के तुम इतनी अच्छी धुलाई करते हूं तुम हमारी टीम में शामिल हो जाओ पूरे स्टेट पर राज करेंगे बता रहा हूं पूर्णा तुम्हारे हम चलते हैं खतामा अब दिल पे मत लेना अब है सिक्का निकाल के जेम में डाल होश आएका तो फकीर को दे डाल अरे दोस्तो हुकम भाई कल काई पूर्णा को छोड़के मेरे पीछे मत पड़ जाना इतना वक्त का है भाई लिखा बड़ी का काम है बिजनस कौन समालेगा अब हो है वो बुझते वो दिये को साथ उठाके चले इधर ही बुझते तो अंधेरा हो जाएगा शुक्रिया दोस्त कल कुछ ज्यादा ही नशे में था अगर तुम हिफासद नहीं करते तो पताने क्या होता यह वही शक्स है न इन्हें क्या पता होगा यह तो खुट टली थे वसे यार तुम भी लाजवाब हो तुम जानते थे कि वो तुम पे हमला करने वाले फिर भी तुम नशे में धूत हो गए और बॉइस कम से कम तुम तो होश्या रहते होश्या रहते तो दारू थुड़ी अगर बाई को टच भी किया न तो मिकसर में डाल के पीस डालेंगे बाल भी बाका नहीं कर पाते उन्हें तो इस खौफ में जीना चाहिए कि पुर्णा उन पे हमला करने वाला है ऐसा खौफ कि उनकी पैंट गिली हो जाए उनका उठना बैठना सोना सब हराम हो जाए अमें मेरे साच हो चलो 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 को अंदर बन करके ताला मार लो आग भी लग जाए तो दर्वादा मत खोला है यह देखो मेरी इतनी बड़ी हवेली है और यह यहां बैठके नाखुन काट रही है चल अंदर जा कि अरे मरें हेवान आगे जल्टी जाओ आंदर और वीर-प्रताब द दफतर जा रहे हैं ये मेरा जिगरी दोस्त है है इंसे मिलो यह बहत मान असनी है वीर-प्रताब नहीं गंबीर-प्रताब जा रवा machinery को तीन से काट दिया और सिरफ जोंगी आफ दक्तर चले हो ये अब द kork होगा चाही में बना दूँगी आफ जल दिखे को यहाँ फ़ और बना दूंगी अब दफतर चले जए ये य क्यों क्या पेश्थारी कम में पहले से करता कि रिए में कुछ भी कर दूंगा बस तो अंदर जो गख़ करद यह अपना खास है रहे एक काम कर तू अपना डेरा वहीं डाल ले इसकी तो जाए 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 पूर्णा भाईया पैर हटाई चाहे रखनी है यह तो अपने साथ टेंपो बर के सामान लेकर आया है खाने पीने और नाने दोने सुखाने का एक्स्ट्रा लगेगा ना भाई इसका खर्चा भी तूई देगा कोई भी चीज खाली जारी हो और अगर तुम चड़ गए तो तुम्हें सवारी के पैसे तो देने पड़ेंगा मेरे भाई तो यहां भी GST के साथ पर से लगेंगे अरे प्रताप कल मेरा जन दिन है जश्न होगा अपनी साली को लेकर आ जाना जो कुम सरकाद लिया हूंगा साल गिरा मुभारक हो भाई पूरे खांदान का विश्कर दिया विश्करने की दुरूत नहीं अब प्रपाइबर्द्यपूर्ना हुँ हम में है सॉरी धक्का दिया नहीं कोई लग गया इस पिल्ग कुछ और दी अपे नाइस ली पर है आजी यह भाई पर लिए धक्का मुक्का तारी धक्का ने दिया इस ओके ओहो पाव हाई है मैं आया की बाई है चल निकल इसे खेला नहीं आता है इसे मालमी धर से धक्का होता है तुमने देखा मेरी जिंदगी जहनुम बन गई है वो घर आपका है तो आप इतना उससे ड़ते क्यों है डास्ता पुरानी है पहले हम शेर हुआ करते थे अब गीदर बन गई है यह तंबू मैं बंबू यह क्या है बुझी वी सिक्रेट है तो यहां क्या कर रही है आश्ट्रे रखते नहीं हो तो कहां फेकूंगा अब तेरे लिए आश्ट्रे ले क्या हूं इतना बड़ा शाना है तु यह तेरे बाप की जोपड़ी नहीं एस वी आए मैनेजर वीर प्रताप की हवेलिये में और मैनेजर का मतलब समझता है तू मैं भी नहीं समझ पाया लेकिन आज के बाद अगर चूले के इलावा ऐसा धुआ दिखा ना तो तुझे इस धुएं के साथ धुंदला कर दूँगा यहां से यह तो वीर प्रताप तू रात को पीता है दूर ता क्या घुषर दूगा अब है उटले चल्ट सच में अपने ऐसा किया बिल्कुल करना पड़ा साली की घातिर उसके दिल में खौफ पैदा करना था इसलिए सब करना पड़ा कल की दिन उसकी शादी होगी मुझे उसकी इज़त की पड़ी उसे बिल्कुल नहीं पड़ी इस ते मैं कंक्लूजन तक पहुंचा और आगे देखो यह हुआ इतनी देर से आ रहा है वक का पता है तुझे सिर्फ तीन ही तो बजाओं तेरे मुझे क्या पूरे तीन है यह कोई रेल्वे स्टेशन नहीं है कि जब मर्जी आया और गये कैसा नमा कूल है तु एक जवान लड़की अंदर है तीन बजेर उटके तेरे लिए दर्वादा ख और इस तरह से उसने मुझे खर्चा पानी दे के मुझसे वीर शीन लिया और सिर्फ प्रताव रहनी दिया इस बात से सबक तो मिल गया कि भाड़ोतुरी को भाड़ोतुरी की तरह रखना चाहिए नहीं तो वह भावली बनके सर पे तांडव करेंगा जुल्म बरदास्ट न करना चाहोगे है अज तुम्हारा बात रहे हो और तुम यहां बैठे हुए अकेले जाम पी रहे हो सोशल डिस्टेंसिंग है तुमसे कई लोग दोस्ती करना चाहते हैं पर तुम्हारा रवय थोड़ा ठीक नहीं है हर वाक्त लड़ाई जगड़ा खून खराबा इसी में ल आपकोस्त बेबी लड़ दान्स कमान शर्मा उम्हार अपन का नाम मत खराब करना कमान शर्मा के रहा है यह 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 अब कल मैंने पड़ोसी के डॉगी की रोटी चीन कर खाए बहुत भोका तू भोका की वह यह हाइ फ्रेंज हाय माध्वी यह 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 य९ह युगिंग मॉचियस तैंक्स अड्ग अव काफी कफी हां क्यों माध्वी का थाज बोला है अब कुछा यह कुछा इक रात में उन्हां बद आओ अरे प्रताब जी कहा जा रहे है रुकिये तो यह रहा पिछले महीने का किराया मैं क्या गुणा किया जिसकी सजा पैसे दे कर कर रहे हैं पूर्ना बदल गया है वीर परसाजी रख लीजे काश है तुम्हें ये बदला मेरे जाने से पहले आ ता पूरी अन्धेर नगरी मेरा तो आप वहां रहेंगे कहां इतनी बड़ी हवेली नहीं कोई स्टाफ कॉर्टर मेरे होते हुए आप सिर्फ मेरे घर में रहेंगे तकलुफ मत करो जाने को बड़ा कमरा रखने हैं असनी मकसद तो इसके घर के अंदर घुसना है मैंने यह ट्रांसफर खुल अपने पैसों से क यह ना वो माक कसम मैं इससे वसूल करूंगा बोलना नी इसको आप यह आपके रहने का इंदिजाम कर दिया ठीक है रह जाओंगा मैं इतना कम अकल थोड़ी हूँ जो तुम्हारे इतनी अच्छे ओफर को ठुगरा दूँगा क्यों क्या केते हो सही का ना तुम्हारा ओफर सर आखों पर फिकर मत कर सब ठीक हो जाएगा अच्छो g authent nosso ने का नुब से एका थाओंगे की साहारे को लिए भाया का हाओंगे वाया हाया आये जोड़ मुझे भाइया आज इंतकाम किया को ठंडा करेंगे पलके बिल्कुल मत छपकाना देवा के कुर्गों को आपके सामने काटूंगा एक बाद छोड़ को देख मुझे पताता हूं छोड़ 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 जोड़ कि एक खानदान को खतम ना कर दूं, इंतकाम की आग मेरे सीने में चलती रहेगी। छुटियों में मैं गाउं जा रहा हूं। तुम क्या, इटली वापस जा रहे हैं। एक मेने के लिए इटली क्या जाओंगा। चला जाओंगो यहीं कहीं आसपास, नाकपुर, हैदराबाद, खंडाला, लोनावला वगएरा। तो फिर मेरे गाउं चलो। रखता है, इसने कभी ना बोलना नहीं सीखा। कुछ तो गढ़बढ है। दोस्त, लगता है तुम्हारे आने की खुशी में आज बड़ी दावत होने वाली है। आजा, प्रणाम पिता जी। यहां का माहौल ठीक नहीं है। बड़ी सावधानी से कहीं भी आना जाना ह। जी पिता जी, यह मेरा दोस्ट जाह है। नाइस टू मीटियो सार। अरे बागल है क्या। यह विदेश से आया। चलना आंबर चलना। बड़ा माह। क्यों रहे, अब जाके हमारी यादाई, पढ़ाई में जादा गूम होगे। अरे नहीं माह। यह मेरा दोस्ट जाह है। हाई आंटी। इतने वक्त बाद एक पूरी हिंदुस्तानी फैमिली देख रहा हूँ। काफी लंबा सफर करके आये हो। जाओ जाकर थोड़ी तेरे आराम कर लो। ठीक है माह। चाची कैसी है आप। ठीक हूँ, तुम कैसी है। मेरी चाची। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि पुर्णा की इतनी खुबसुरे चाची। मेरी ताओ। हलो अंकल। अरे भाईया। मांसा तुका भाई। मुझे तो एक हफता हो गया है। इतने अच्छे कपड़े खुब जच रहे हैं। मेरा दोस्त जै है। मेरी बहन मांसा ताओ जी की बेटी है। हाई। वाट्सप। मुझ में बदलाव इसी की वजह से आये। आजा। चाचा, ये मेरा दोस्त जै है। हाई। ये गाव है। बड़ों के साथ यहां अदब से पीश आते हैं। सॉरी डूट। हे, इतरा। मेरे बाबा और चाचा से फासला बनाए रखना समझा। चल। जैं। मुझे इस बात की गलत फहमी थी कि मैं तुमसे दूर रहकर खुश रहूंगी। लेकिन सचा ही यह है कि मैं खुश नहीं थी। हकीकत यह है कि जिन्दगी एकी बार मिलती है मांसा। और उसे मन मार के जिया तो क्या जिया। इस जिन्दगी में वो सब कुछ करो जो तुम करना चाहती हो। I want to see you happy। हसती वे तुम बेहद खुबसूरत लगती हो। मैं समझती हूँ लेकिन बाकियों को बदलना नामुमकिन है। वो भी इंसान ही है। अगर कोशिश की जाये तो इंसान बदलते भी है। माधो के सिवा किसी का हाथ नहीं हो सकता। कि उस माधो को ऐसी माध दूँगा कि कोई इस गाओ की और देखने की जुरत नहीं करेगा। करेगा। कि नमस्ते। नमस्ते! नमस्कार गद्दू! हें परताब इतनी देड़ तक बाहर क्या कर रहे थे परताब नहीं प्रताब नहीं परताब नहीं थे पहुंचा оп आप मेरा इंतास आधीवन ना इनतजार नहीं कर रहा है पर के बाई अब तो सही वक देखकर मेरे घरवालों को मेरे प्यार के बारे में इतला कर दे प्लीज अभी अभी तो प्यार हुआ है थोड़ा लुट्फ तोड़ा है अरे प्रताप जी ठीक तो है ना आपको घर पसंद आया ना बहुत पसंद आया प्रताप जी को हमारा घर इतना जचा कि एक साल यहीं रहने की ठाली है हराम से रहे है अपना ही घर समझे एक मिनिट प्रताप जी हाई डार्लींग क्या चल रहा है चला रहे हम लोग और क्या क्यों ऐसा क्या हुआ क्या नहीं हुआ यह कहो गाव में सुभा मुर्गी के बांग से नीम खुलनी चाहिए कोयल की कुकू और मैना की मह मह सुनाई देनी चाहिए बिट्टी की भीनी-भीनी खुझमो आनी चाहिए तो यहां पर ऐसा है यहां पर तो मार कार्ट गाली गलोज तोडम ताडी ऐसा चल रहा है जैसे मुझे गुराओं की सजा दिल रही हो मुझे पुरानी हमेली की आदा रही है पुरानी बीवी गी ओली वाइफ तो फिर यहां क्यों रह रहे हो घर चले जाओ वह भी करके देख लिया लेकिन इन लोगों ने ऐसा मारा कि जगा जगा से सिर्फ आ निकलती है चारों खाने चित हो चुके हैं पूचने पर जवाब मिला कि यह हमारे खातिरदारी का एक ना मिले हैं इसका इंजिनियर बनने का ख्वाब है मैं इसके दाखिले के लिए इंजिनिरिंग कॉलेज गया था वो डोनेशन मांग रहे हैं अगर आप मैंने तो कहा था इसे मत पढ़ा लेकिन तूने मेरी बात नहीं मानी क्यों रहे जालू बरतन करने में शर्म आती है जरा य कोहपत इंसानें से कोई बात ही नहीं करता मेरा वक्त बरबाद मत करो चलो आप जाओ तेरी खोईश है कि ये भी मेरी तरह बदल जाएं देखो मैं क्यों बदला सिर्फ एक लड़की की वजह से लेकिन इनको बदलना नाममकन है चलो नाममकन तो जानता नहीं है मेरे लिए क शायद पैसे की जरूरत होगी तेरी यहां आने की बज़े क्या है क्या बात है बोल मेरे लाक मना करने की बावजूद भी मेरे पती ने आपका साथ नहीं छोड़ा आप ही कि कहने पर देवा से उन्होंने दुश्मन ही मोल ली और अपनी जान गवा बैठे मैं ये बिलकुल मैं चाहती कि मेरे बेटे का भी यही अश्र हो मेरा इकलोता बेटा है मालिक जो अभी नादान है और उसे बिलकुल समझ नहीं है वो अपने बाप की तरह आपके साथ जुड़ गया मुझसे कह रहा था कि वो अपने बाबा की कातिलों का बदला लेगा मुझे कोई बदला न क्या मैंने उसे इसलिए पालपोस के बड़ा किया कि वो उम्र भर तुम्हारी गुलामी करे तुम्हारे लिए अपना खून बहाए मुझे अर्गेज मनजूर नहीं है अधसन वो मेरे साथ भी रहेगा और अपने बाप के कातिलों को जहन्नुम बेजेगा अगर किसे ने मेरे काम में टांग लाने की कोशिश की तो उसकी टांगे काट दूगा मैं तुम्हारा इस गेट के अंदर आने के जुरत्ता करना पुरी पुरी पिटा वो तेरा भाई भाजी पुरी का है आसपास ही होंगे देख लीजे शहेद से जैसे मक्खी चिपकती है बिल्कुल वैसे ही फोन से चिपका रहता है तुम्हारा जै भाईया का है यह भी खातरदारी का तरीका है क्या वजा बताओगी मारने की मूड के एक ही मारा अब बताओ कैसे हुआ भाई का दोस्त भाई ही होता है है ना बेटा तो दोस्त की बीवी बीवी होगी वो क्या होती है मुझे नहीं मालूम फ्लोफ लो में बोल गया इस काउंटर का इंकाउंटर हो जाएगा यह में पता था पूरे घर में सब लोग अजब है और यह गचब है जै बंदू अब मैं इस घर में नहीं रहूंगा यहां की और नहीं वाइलेंट है तोबा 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 जो गुट्टी इसको पिलाई है ना तुने वह पूरे घर को पिला डाल तू प्लीज मेरे बाप अरे आपको पता नहीं है आपकी साली को चारा अब यह तो बड़ा निकला मेरी साली कोड़ा ले गया कि किसी को खबर होगे कि वो मेरी साली है तो किस मर्स के दवाँ चैचा शुक्रीया डॉक्टर साहब मर्स की नहीं मेरे हर दर्थ की दौा है जीजी मैं खेट से आरी हूं फातिमा ने जहर खा लिया है उसे अस्पताल लेकर गए है माधों ने उसे कई बार समझाया कि उसका बेटा वापस नहीं आने वाला पर वो समझी नहीं अब खुद ही भूगते लेकिन जीजी चलो माश्पताल चलते हैं आउँ भाई जब पड़ोस के गावालों से बदला लेने जाएंगे न तो मुझे भी साथ ले चलना वो बोरी को नीचे उतार चल अरे चल दी उतार चल कहां चलो कि धर ले जा रहा है इसके माने जहर खा लिया वो अस्पताल में भरती है भाई मेरी अम्मी को कुछ नहीं होगा न वो ठीक हो जाएंगी न उनसे कहना है कि तो आज इसी पल से अपने गुजरेवे बात के लिए नहीं बल्कि अपनी मा के लिए जिएगा वो यकीनन ठीक हो जाएगी अम्मी अम्मी आपने ऐसा क्यों किया अम्मी मैं वादा करता हूं आप सब जो कहेंगी मैं वही करूंगा मैं इसी वक्त से माधव भाया का साथ छोड़ रहा हूं मेरे यकीन करो अम्मी भाई आप ही अम्मी को समझाये ना जैसा अम्मी कहेंगे आज से में वैसा ही करूंगा यह आज से आपके कहीं मुताबिक जिंदकी कुजारेगा किसे और गाउं में जाके इसे पढ़ाईये लिखाईये और एक काबल इंसान बनाईये नहीं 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 पीटा यह पैसे मेरी तरफ से नहीं यह पैसे पूर्णा के पिता ने बिजवाएं अपनी दिल कर रहा है कि दोड़ के सीधा तुमारे पास चले नमस्ते मुझे बड़ी जोर से एक बात कहनी थी मेरे घर में एक ही सेलफोन है मैं नॉन स्टॉप अपनी बीवी से बात करने के लिए फोन ट्राइ कर रहा हूं लेकिन करेक्शन कहीं और लगा हुआ है यह ऐसा कॉम सा बुद्धा जो खतम ही नहीं होता अंकल फ्यूचर प्लानिंग कर राय करने दीजिए आप जाके फोन मागी देदेगा नहीं जाने दीजिए लुंगी कसके जाता हूं भागने में असानी हो अपनी वाइफ से बात नहीं की है एक कॉल करने दो एक सब्सक्राइब मादवी तुम्हारी बड़ी बहन कैसी है अरे मैंने प्रताप जी पूछने वो दोनों मज़े में तुम्हें बिलकुल याद नहीं करने अब जाओ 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 का हाँ बोलो सूइठल कहना मैं भ क्या हुआ आज तक मैं यह सोचती आई हूँ कि आप लोगों को किसी और की फिक्र नहीं है पर आप तो हम जैसे बेबस हो का सहारा है मसीह है मेरे पती का कतला आपकी वज़े से हुआ बस इसलिए मैं आपको आज तक बद्धुआएं देती रही मुझे हैसास हुआ कि आपके बारे में मेरी सोच गलत थी अब मैं यह दूआ करती हूँ कि आपके परिवार पर कोई मुसीबत ना आए आपके बज़स से मेरी बेटी की जिंदकी सवर चाहेगी और मेरी बेटे की काम्याबी की पीछे आपी का हाथ होगा आपने इसे नई मन्जिल दिखाई है मेरी बस यही दूआ है कि आपका घर परिवार हमेशा खुशियों से भरा और आबाद रहे नमस्ते मैं अपने बाप के कातिलों से बद्ला लेना चाहता था लेकिन उस जुनूर में मैंने अपनी अम्मी की ना फर्मानी की जिनके पैरों के नीचे जन्दत होती है अब मैं दुबारा कभी असानी करूँगा पहली बार किसे ने हमारे खांदान को दुआएं दी हैं आज तक हमें सर बुरा ही समझा जाता था किसे ने आज हमें भला कहा मुझे अच्छी तरह पता है इसके पीछे तुम्हारा हाथ है मसिया बनकर तुम गए और आगे हमें कर दिया अंकल ये लोग आपके लिए काम करते हैं उनके परिवार का गुजारा आपके रह्मों करम पर है अगर एक अंजान आदमी उनकी मदद कर दे तो उसे ज्यादा से ज़ादा क्या दे देंगे बस उसका शुक्रिया आदा कर देंगे लेकिन यही काम अगर आप करेंगे तो उनकी नजरों में आपका ओधा उंचा हो जाएगा जानते हैं गामवाले अपनी हर परिशानी लेकर आप ही के पास क्यों आते हैं इसली नहीं कि आप रईस हैं बलकि इसली कि आप इस परिवार के सबसे बड़े हैं अंकल ताकत लोगों को दबाने या काबू करने से नहीं आती है आपकी वजह से लोगों को मिली खुशी से आती है हम तब महान नहीं कहलाते जब हमारे कहने पर लोग अपनी जान लुटा दे हम महान तब कहलाते जब उनकी जान बचाएं जो हमारी खातिर जान देने को तयार हो हाई जै हाई कल जो तुमने किया वो वाकई काबिले तारीफ है तुमसे एक सवाल पूछना चाहती हूं सच सच बताना तुम यहां आखिर किस लिए आये हो मैं इस गाम और इसकी खुबसूरती को देखने आया हूं तो ठीक है मैं खुबसूरती दिखाती हूं तैयार हो जाओ अच्छे नजारों के लिए अब बताओ मुझे यह नजारा कैसे है वाह क्या खुबसूरत जगह कितना बढ़िया होता अगर तुम समझ सकते कि मैं किस नजारे की बात कर रही हूं और यहां देखो कितना हरा भरा है ना हाँ बहुत अच्छा है कितने हरे भरे खेत है ना खेत हाँ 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 वो भी काभी हरे हैं अगर तुम्हारी आखों को ठंडक चाहिए तो यह देकर ठंडक पहुंचा सकते हो इस नदी के पानी से आँखों को बहुत ठंडक मिलती है अब इस जगा को देखो कितनी खुली-खुली है ना बस अब इस बंजर जमीन को थोड़े पानी की ज़रूरत है अरे तभी तो यह सारे खेत हरे भरे होंगे ना अच्छा इसके ल आज काफी सेर कर ली बाकी का गाउं किसी और दिन देखते हैं ठीक है पेटा सुनो जी मालिक गाड़े में पैठो अब जो भी दाखिल होंगे सिर्फ डोनेशन की बुनियात पर होंगे जी सर आप यहां जनाब एक भी सीट खाली नहीं है सिर्फ डोनेशन सीट्स ही बज़ी है बार बार यह समझाने में यहां नहीं आऊंगा बेटा खूब मन लगाकर पड़ो और इसकी तरह बनो शुक्रिया मालिक मांसा के लिए एक लड़का देखा है लड़का अच्छे खांदान का है कल वो लोग देखने आएंगे मुझे अभी इस शादी नहीं करनी इतनी भी क्या जल्दी है शादी करना तो हर लड़की का खुआब होता है तुझे तो खुश होना चाहिए आप तो कुछ बोल दीजे ना आप मुझसे प्यार करती है यह नहीं करती मुझे इस शादी की बार में बताना भी जरूरी नहीं समझा इस बास से मैं भी अंजान थी यह सब तुम्हारे चाचा का फैसला है जे तुम्हें पता है जे चाचा ने मेरे लिए रिश्टा देखा है पता है तुम्हें क्या हो गया तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता लड़का सिर्फ तुम्हें देखने आ रहा है शादी करने नहीं जो हो रहा है होने दो बाद में देखते मेरे रहते घबराओ मत टेक कि अधिये डीजी आईए आईए बेडिये मेरे बड़े भाई साब तुम्हारे होने वाले ससुर मा एगन बत्राव इंट्रोडेक्शन का महताज नहीं कल रात ही छे लोगों को टप काया है अरे परताव कहां जा रहे हो परताव नहीं दद्दू परताव दफतर जा रहा हूं आज घर में महमान आये हुए है इनसे मिलो ये गनपत्राव जी है मांसा को देखने आये है नमस्कार जी दोस्तों के साथ आए ममी पापा को साथ नहीं लाए शादी आप उनको करनी है, आप उनके मम्मी पापा को नहीं ओ, इसे बहुत गर्मी है इतना वक्त नहीं आप उनके पास, लड़की को जल्दी बुलाओ, दुश्मन को भनाख हो गई तो लफड़ा हो जाएगा दिखने में ठीक ठाक है, नाम बता? मांसा नाम भी चल जायाएगा, आप उनकन पत्राव, अब चल जल्दी से कॉफी पिला दे दो इसे कॉफी बहुत खूब, इसका गुरूर अप उनके जैसा ही चै कितनी पड़ी लिखी है, दस्तखत कर लीती है फॉरन से MS किया है मतलब दस्तखत भी नहीं पड़ी क्या आप लोग कहां पाए जाते हो शांती नगर से वहां रिष्टे के लिए लड़की उपलब नहीं नहीं भाई कहां तक पड़े हैं एक दम अउटा चाप है फिर भी उनको दस्तखत भी पास लड़की चाहिए प्राब्लम मुझे नहीं शादी के बाद होगी अब उनको लड़की जज गई है तस्मीर कुरियर कर देना अम्मा को दिखाऊंगा अम्मा देखके अचार डाले कि शादी तो इसे करनी है चलता हो जी तरहाती गवार कहीं का क्या ऐसे नमूनों के लिए मुझे पड़ाया लेखाया ममी ममी आखिर आप चुप क्यों है कुछ बोलती क्यों नहीं है तेरी जो पढ़ने की ख्वाहिश थी उसे मैंने ही पूरा किया है लेकिन इस घर की ओरतों को कोई फैसला लेने का हक नहीं है लड़का कितना बैतरीन था ना लंबा चौड़ा और मुछो वाला पसंद है तो खुद ही कर लो ना इस उमार में यह दुलन बनती अच्छी नहीं लगेंगी यह लो लड़का पसंद आया इसे तो पसंद यह वैसे तुम प्रॉब्लम चला लेंगे लेकिन उसके साथ में जो आदमी आये थे उन्हें देखा आपने उससे पता चलता कि उसके काफी दुश्मन है फिलाल तो वो कुमारा है तो उसी की जान को खत्रा है कल उसकी शादी हो जाएगी तो इसकी जान को भी खत्रा हो जाएगा मानलो किसी दिन दुश्मन मौका देखके हमला कर दिया तो क्या होगा मर जाएगा वो अरे वो मर भी गया तो परवा नहीं एक हफ़ते के लिए मातम मनाएंगे उसके बाद फिर से काम पर लग जाएंगे लेकिन अगर वो कहीं अपाहीज हो गया और एक जिंदा लाश बनकर रह गया तो क्या आपके एक गलत फैसले से आपकी प्यारी शहजादी के जिंदगी बस जहन्नम बनके रह जाएगी और कोई प्रॉब्लम नहीं उस लड़के में वो लड़का एकदम शांदार है नो प्रॉब्लम शुब महुरत अगले महिने की सत्रा तारीख को है पंडी जी ने बताया बहुत अच्छा दिन है मांसा के इस रिष्टे से मुझे एतराज है मांसा पड़ी लिखी है उस लड़के के साथ अपनी पूरी जिंदिकी नहीं गुजार सकती लड़का कम पड़ा लिखा हो तो भी चलेगा लेकिन मैं मांसा की जान जोखें में नहीं डाल सकती अर्गेस नहीं तुम मांसा की मा हो अगर इस रिष्टे से तुम नाखुश हो तो कोई बात नहीं हम इससे बहतर लड़का ढूड़ें तेरा उसका चक्कर है क्या तुझे उसने पपी क्यूं दी एक राज की बात बता हूं मैं उसे इटली से जानता हूं इसी वज़े से यहां पे आया हां ऐसा ही कुछ समझ लो यानि उसके भाई को बख्रा बना के तुमने अपना उल्लू उसीदा किया इस घर में घुशने के लिए क्या दिमाग है चाचाब का खांदानी दिमाग माले हैं लेकिन तुम्हें कम नहीं जो रस्ते में आ रहे उसे लपेट रहे हो इस बिचारे जिंदा लाज को भी नहीं छोड़ा तुमने भाई बड़े शातिर हो मिया याद रही सब को लबेटे में ले ले लेना लेकिन इस को छोड़ते ना शिकार आप ही थे क्या लावा पूल गई का मुग पे क्या रहा है तुनामी के लपेटे में वह सब को ले रहा है बाद में मेरा कॉलर मत पकड़ना आई लव यू टू तायर वंक्चर हो गया भाई जल्दी से कोई मेंकानिक लेकिया नमस्कार भाईया आगे तक शोड़ दे आही ही सेवा क्या पी आ रहे है चल तेख भगा चल भगा भगा आज तो नहीं बचेगा क का थरिव देवी छिपलगा है रही रहा है उप ़ते है कर दो भो ुपड़ तो तो एक बातव है हुँ! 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 हर बार तक्दिर तेरा साथ नहीं देगी तो यह कैसे आया हैर कट कराने क्या था शहर बाल-बाल बजगए डूग अगर कई पकड़े जाते तो क्या होता अब हमला करने की बारी हमारी है ना एक-एको काट डालूंगा आप कहें तो एक सला दूँ आपको वो अब इस दाक में होंगे कि आप उन पर कब हमला करोगे हम अगर अगले पचास साथ साल तक उन पर हमला ही ना करें तो वो पिचाने डरके बारे वैसे मर जाएंगे कैसा लगा आइडिया बढ़िया है ना यह चक्की तो 24 घंटे लगातार चलती रहती है यह चलती है तभी तो रोटी मिलती है खाने के लिए क्या आप लोग दिन रात किचन में दाल आटा चावल के पीछे लगी रहती है बस नॉन स्टॉप तीन सो पैसट दिन चक्की पीसिंग पीसिंग अरे कभी-कभी आराम भी कर लिया किची है आराम तुम तो यहां की लोगों को जानते ही हो दो रोटियों से कुछ नहीं होता भर-bhar के खाना खाते हैं अरे इसका मतलब यह थोड़ी है किया आप दिन रात खाना पकाने के लिए अपनी हड़ीया तोड़े हर रोस आप सुबह के नाश्ता बनाती है उसके बाद दुपहर के खाने में प्काय जाय यह सोचने लगती है दुपहर के खाना पक गया उसके ठीक उसके बाद शाम के चाय और पकड़ों के त्यारी में जुड़ जाती है फिर होती है रात के खाने के लिए सबस्जियों से माथा पोड़ी अगले दिन फिर सुबह उड़के वही कोलू के बैल की तरह शुरू हो जाती हो ये भी कोई जिन्दगी है दस साल के बाद पीछे मुड़के देखोगी तो आपको वही आठा चावल सब्जियां और बरतन दिखाए देंगे और हम कर भी क्या सकते हैं एक महीने के लिए इस बावर्ची खाने को तला लगा दीजिए और पापाजी के धाबे से परसल मगाएंगे है ना धाबे से खाना मगाना मेरा मतलब था पिकनिक जाते हैं घूमते भिरते हैं थोड़ा मजा मस्ति करतेए हैं सच में बहुत मजा आएगा मैं कोई आपसे एवरेस्ट पर जाने के लिए नहीं कह रहा हुआ शादी के बाद सिर्फ तीन दिन तक तिरुपती जाना हुआ था तब से यही हूँ तिरुपती तो गई थी मैं तो 20 साल पहले टाकिज में 20 साल बाद देखने गई थी पाप रे इनके लिए तो गाम से भार जाना दुबाई जाने जैसा है चलते हैं न मा काकी काकी मान जाए ना सच में बहुत मसा आएगा मान जाए ना अच्छा बाबा ठीक है तू जाके अपनी चाचा से इजाज़त ले जा थीक है प्रताब जी जै हम सबको एक महीने के लिए चट्टी पर लेकर जा रहा है इसे बकरी बनाया जा रहा है इसलिए ज्यादा चेहक रही है अच्छा आप इस कुर्सी पर बैठे बैठे ठक गए होगे ना चलिए अंकल आज बाहर चलते हैं और देखते हैं कि बाहर की दुनिया कितनी खुब्सूरत है भाई उसे यकीन के साथ मालूम था कि आप वहां जाएंगे इसलिए पूरी तैयारी के साथ उसने हमला करवा है चाचा काफी वक्त से हम लोग एक साथ कहीं बाहर घूमने नहीं गए हैं चले ना चाचा किसी पिक्निक के लिए चलते हैं चाचा प्लीज मान जाए ना मुझे दोबारा पिक्निक जाने का खयाल भी आया तो ठांगे तोड़के घर में बिठा दूँगा दफा हो जजा अंदर तो मिल जाओ जल से जल देवा के खांदान का नामोने शान मिठा रहोगा एक बच्चा भी नहीं बतना चाहिए हम सब मत्था ठेकने के लिए शंकर जी का मंदिर जा रहे हैं वहां से लौटने के बाद विर्जु काम को अंजाम देदेगा देवा अपने परिवार के साथ शंकर जी के मंदिर के लिए रवाना हो गया है काट कर फेक डालो एक एक को भाई हमारे आदमियों ने उन सब को ऊपर पहुचाने का पूरा इंतजाम कर दिया है एक बाद गाठ पांदे बच्छा बुज़रुग सबको ऐसी मौद देना कि उनकी रो भी काप उठे अगर एक पे बच गया तो तेरे टुक्ले कर डालूँगा समझ गया बाई आप चिंता मत करो ऐसी मौद दूँगा कि लोग उम्बर भर याद रखेंगे कि लिए ड्रो पांदेर फे बच्छा कि देना कि वादया राद सम्टा पर पांदे आप कि र मादा राद रखेंगे लो ुनियो गजुर से नहां ऴयों। आजो रंजीत मेरा फोन क्यों नहीं उठा रहा क्या हुआ है उसे भाई फिकर मत करो बस कोछी बलों में देवा का सिर काट के आपके कदमों में डाल दूगा ев הב़ रहा रहा उसे क्ट्रेय ओडक रहां प्रंगland क्ट्रा हुआ को रहा ौै क्ट्रा हुआ घर ग्र्च ??? हीुआ हुआा जरूर कोई ना कोई कर पड़े अरे फोन क्यों नहीं उठा रहा था जल्दी बता डेवा का पुरा खांदान खत्म कर दिया ना अबे बोलना बोलता क्यों नहीं मेरा परिवार सलामते भाई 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 क्यावव आपको पुलो कुछ्छ उनके पचाव के लिए ये नया शक्स कौन आ गया जो भी है खूंखा रहा भाई चुपकर चलाट उपर वाले के करम से हम सब सलामती से घर आ गये नहीं बिलकुल नहीं उन हैवानों से हमारी हिफाज़त सिर्फ जैने की होगी वो अपने किये पर शर्मिंदा है इसी लिए हम से छुपकर हमारी हिफाज़त कर रहा है जिन्दगी में पहली बार मैंने आज मांसा को इतना खुश देखा है और वो खुश जै की वज़ा से है मेरी नजर में तो मांसा की शादी जैसे करा देनी चाहिए जै की आने के बाद ये घर खुशियों से भर गया है क्योंनों हम मांसा की शादी जै के साथ करवा दे तो हाँ पापा जै मांसा को हमेशा खुश रखेगा मैं तुम्हारे बारे में नहीं जानती बस इतना जानती हूं कि जब तुम पास में होते हो दिल खुशी से जुम उड़ता है तुमने मेरी जंदगी बदर दी अब तुम ही मेरी जिंदगी हो मांसा मैं तुम्हें हर पल खुश देखना चाहता हूं और इतना ही नहीं मैं तुम्हारे परिवार को भी खुश देखना चाहता हूं तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ तुम्हारा खांदान जिस देवा के खुन का प्यासा है मैं उसी देवा का बेटा हूँ तुम जिस जै को देख रही हूँ वो एक नया जै है पुराने जै से बिलकुल अलग वो जै तो कब का खत्म हो चुका है उसके तो दुनिया ही अलग थे वहाँ येलो फ्लास थोड़े कम लग रहा है अनीता येस मैम वहाँ थोड़े फूल ज्यादा लगाना थोड़े अच्छा रहेगा ओके मैम अशुक जाओ जरा एंट्रेंस की तरफ चेक कर के आओ जी मैम ट्यूलिप अभी तत नहीं आए जयल आता ही होगा तुम्हारा कुछ अता पता नहीं रहता फूल लाने मीतना वक्त कैसे लग गया मॉम गुलाब और मोगरे के फूल तो मिल जाते हैं पर ये ट्यूलिप के फूल थोड़े मुश्किल से मिलें अगाने मनाना को तुम से सीखे अनीता जी ये ट्यूलिप्स लगा दो ओके मैम हाइज जय वालशर्ट में डैसिंग लग रहे हो मैडम शहत पे मधुमक्ख्यां चिपक रही हैं ये प्रोजेक्ट दुन्या का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होगा हां हां एक्स्क्यूज मी गोल्स तुम लड़कियों से घिरे हुए रहते हों मेरा हाच छूड़ा थोड़ा थोड़ी हूँ छोड़ो ना मेरा हाथ बेटे की शादी में पारा गोश चुक्रिया यह ठीक है ऐसा रखो बेटा मोम यह दुले का बाप कुछ ज्यादा नाटक नहीं कर रहा है चुपकर यह साफ कर देता हूं मेरी किसमत अच्छी है मेरे जाद ऐसा करने वाला कोई नहीं मेरी किसमत अच्छी है मेरे जाद ऐसा करने वाला कोई नहीं मॉम, आप ठीक है? बताए, मा. मुझसे खता हो गई. मुझे तुमसे ये राज नहीं छुपाना चाहिए था. तुमसे पहले ये जिक्र कर दिना चाहिए था, कि तुम्हारे पापा जिन्दा है. जब तुम मैं इस दो साल के थे, तब मैं और तुम्हारे पापा मुंबई में रहा करते थे. दिवाले की छुट्टियों में, हम तुम्हे लेकर उनके गाउं गए. उस वक्त आगसी रंजिशों की वज़े से, दोनों गाउं में अक्सर खोन खराबा हुआ करता था. दोनों गाउं जहन नम बन चुके थे. हमारी आखों के सामने ही, तुम्हारे दादा का बड़ी बेर हैं में सब कतल कर दिया. हाया हमारे हाथ में सिर्फ एक ही लगा है. बाकी सब वहां से बज़के भाग गए. अगर उस खांदान का एक भी शक्स बज़ गया तो वो हमसे बदला जरूर लेगा. बहतर यही होगा कि हम उसके पूरे खांदान को खत्म कर दें. आप बस हुक्म कीजिए. गतल मेरे पिता का हुआ है. तुम्हारा खून क्यों खौल रहा है? आज हम उनका खून बाहेंगे, कल वो हमारा बाहेंगे. आखिर अंजाम क्या होगा? गाओं के हर घर में मौत तांडव करेगी. बाप के कंदे पर बेटे का जनाजा जाएगा. उनके ख्यालात हमारी तरह नहीं है. बिर्जू किसी ना किसी को तो पहल करनी ही पड़ेगी. हमारा परिवार आपके रहमो करम पर पल रहा है. आपको कुछ हो गया तो? तुम्हारा परिवार तुम्हारे सा आ रहे है. सोचो अगर तुम्ही ना रहे है, तो वो कहां जाएंगे? आज के बाद अगर मुझे जरा सी भी भनक लगी कि तुम में से किसी ने भी उन पर हमला किया है, तो एक बाद गाठ बांद लेना, कि उस वक्त मुझे से तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा. अब जाओ. सुनिये. हाँ? अब हम चलें. कहां चलना है? वापस अपने घर. ऐसे गरम माहूल में सब को छोड़ कर, हम लोग कैसे जा सकते हैं? तुम तो जानती हो, यहां हर कोई एक दुसरे के खून का प्यासा है. जैसे हम यहां से रवाना होंगे, यहां खून की नदिया बहेंगी. यहां रहकर ही, मैंने काबू कर सकता हूँ. इन्हें बदल सकता हूँ. बस इसी बात का खौफ है, कि इन हैवानों के बीच में रहकर, आप भी इनकी तरह हो जाएंगे. तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है? आप पर है, पर दूसरों पर बिलकुल नहीं है. इस हालत में मैंने छोड़ कर नहीं जा सकता. या अपना परिवारा. तुम्हारी भावी जाना चाहती है. इससे सही सलामत पहुचा देना. उस बल से ही मैं तुम्हारी पापा, और उस गाउं से हमेशा के लिए दूर हो गई. पता है क्यों? क्योंकि उस माहाल में तुम रहो, ऐसा मैं बिलकुल भी नहीं चाहती थी. गाउंवालों की खातिर हमें छोड़ा, यहां तक कि तुम से मिलने भी नहीं आये. उन्होंने एक बड़े खुर्बानी दी. वो एक महान हस्ती है. मैं उन्हें एक बार मिलना चाहता हूँ. सालों से तुझे शादी के लिए तैयार करते-करते मैं ठक चुकी हूँ. नजाने कब कोई लड़का तुझे पसंद करेगा. उस लड़के के नसीब खुल जाएंगे. जिस लड़के की शादी वीना से होगी. बहुत लबान चलती है तुझे. वक्त बदल गया है पर इनकी सोच वहीं की वहीं है. मुझे मेरी पसंद का लड़का मिल जाए. फिर देखना कैसे मैं सब की बोलती बंद कर दूँगी. तेरी सोच की वज़े से कोई लड़का घर पर आता ही नहीं. न जाने कौन कमबक तुन्हें रास्ते से भागाता है. पागल मैं नहीं वो है. उसने इंकार किया. दीदी, खेलो ना. ए, चल निकल. भाग यहां से. तो औरत ही नहीं है, इसलिए शादी से डरती है. इतना बड़ा इल्जाम. मेरा तो जन में ही शादी के लिए हुआ है. वो क्या है ना कि मेरी तकदीर में कोई शहसादा है. वोटो इतरा. हाँ बोई. एरो नॉमबर वन लग रहा हूना. आइने में शकल देखती है. यह ले पेट से बोल, तेरे लिए ढ़ाब के लाया हूँ. वैसे, साल में एक बार हीरो लग जाते हो. यह बात, तु यह मेरे जजबात समझता है. विना रिश्वत लिए बोल नहीं सकता था. जब देखो अपनी शूटी तारिफ करवाता है. जानता आज विना पिटिया को देखने लड़का आरा है. आलू मेरे, लड़का विना को देखते हैं, रेजेक्शन की महर लगाएगा. फिर विना मेरे पैर में रेंगेगी और बोलेगी मैरी मी. मैं बिचारा महबत का मारा, हाँ, बूल दूँगा और क्या. तु दुनिया का आखरी लड़का होगा, तब भी तुससे शादी नहीं करेगी वो. देख पिटा, ऐसा कब तक चलेगा? कभी न कभी तो शादी करनी पड़े कि, आज मना मत करना, तुझे मेरी कसम. मैं आपका दर्ट समझती हूं मा, मैं मंदिर जाकर मननत मांगूंगी, कि आज कैसे भी मेरा रिष्टा तै हो ही जाए. मा कसम किसी ने साथ में देखा न, तो मेरी बची कुछी इज़त भी जाएगी. दिल परफले यार, अगर कोई पूछेगा, तो मैं क्या दूंगी तुकर कमाली है? अच्छा सुन तो, वैसे तो तो बहुत निकम है, पर एक काम कर दे. कल लो बात, इसके प्यार में रामलाल बन गया हूं. ए चंपू, तु जानता है ना कि तुझे क्या कहना है? लो जी, तोते की तरह रट गया है, यही तो बोलना है, कि आठ मएने बाद, तु मेरे शैतान बच्चे की माँ बनने वाली है, तु तो मेरी किड्नी है, तेरे लिए तो मैं है। चार लड़के आदे ना, तेरा चेहरा देखकर याकीन नहीं कर रहे थे, कितनी मुसीबत से दफा क्या हूने, सारे समोसे चट करके वह आले, चल अब जा, आ गया वहू. रुक जाना, ये लड़का कमाल का लग रहा है मुझे, अपना प्लाग कैंसल कर देते हैं, मैं शादी के लिए हां कर दूँगी, मेरी तारीफ के पुल ऐसे बान की शादी के लिए तयार हो जाए, प्लीज. बाहु बली, देवा के घर जा रहा है क्या, ये वही चैरा है, जिसका दीदार करने जा रहा है, लेकिन ये मेरे प्यार में गिरी हुई है, ये कहती है, मैंने इस से शादी ने की, तो मैं मर जाऊंगा, अगर तुम यहां से निकल लोगे, तो मेरे बच्चों के तुम कट्ट आपा मामा बनोगे, देवा के घर लड़की देखने जा रहे हो, पैसे तुम से मिलने के लड़की यही आ गई है, अलो, वैसे यह यहां क्यों आ गई, घर पर मिलने थे, दरसल ये तुनों एक दूसरे से महबत करते हैं, अब अकर तुम यहां से लट जा तो इनकी आराम से आदे हो सकती है, बस यही बात समझाने के लिए है, यह भी आइच से गई, हाँ, हाँ, जानता हूँ लड़की बहुत खुब्सरा थे, इसे ना बोलना बहुत मुश्किल है, और तुम्हारे पास और को रास्ता भी तो नहीं है दोस्त, अपी, बहुत जोर से, तुम्हारी तारीफ, मैं देवा जी का बेटाओं, आओ, भाई साब, यह कौन है, यह आपका बेटा है, दीदी, हमारा जै, बेटा, आखिर तुम अपनों से मिलने आ ही कहे, मामी नहीं आई, उन्हें कुछ काम था, इसलिए नहीं आप आई, पार्टनर, यह गाड़ी कहीं सुने ले लग रही है, नमस्ते, सारे लोग किस वजे से इकठा हुएं, कहीं इसने अपना भांडा तो नहीं फोड़ दिया, यह लोग तो वैसे ही फिराक में रहते हैं, आज मेरे को तोट डालें गैं, रुक, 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 इस कांड में जि तो तो कटपुटली की तरह हमेशा मुझे नचाती है, आज संडे आज छोड़ दें को, हाई, सारी आम लेट, पाह लागू, अरे ऐसे टुकुर टुकुर क्या देख रही है, यह अपना जय है, आहां यह लता देदी का बेट है, जय, तुम अब तक जाग रहे हो, जी, नहीं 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 आ रही दी, अच्छा, और तुमनी माँ कैसी है, वो अच्छी है, ओ, रोज एक ड्रिंक पीता हूँ, विश्रे 20 सालों से यही मेरा साहरा है, तुम लोग है, जी नहीं, आप लेजे, मैं ठीकूँ, वैसे, करते क्या हो त मैं एक आर्किटेक्ट हूँ, ओके, काफी रात होगा, यह सोने जा रहा हूँ, गुट नाइट, बिटा, चाहो तो यहीं सो जाओ, वो उपर वाले कमरे में मच्छर होते हैं, कोई बात नहीं, मैं मैनेज कर लूँगा, गुट नाइट बाबा, ताका जाकी, क्या कर रही हो, किसी ने उस बिचारिक को नाष्टा दिया कि नहीं, वो देख रहे, तो क्या नाष्टा अंदर मिलता है, जा जा कर बना, नए कपड़े, यह जय के लिए हैं, तुम्हें कोई तकलीफ, आज तक मुझे तो नहीं दिलाया आपने नए कपड़े, फरवरी की 31 सारी को दिला दूगा, तु अंदर आप, आज कोई खास दिन है क्या बाबा, हापी बार्थ दे, ओ, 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 गाड, थैंक्स बाबा, आज मेरा जनम दिन है और मैं खुद ही भूल गया, आओ, अच्छा, तो आज तुम्हारा चन्द दिन है, छोटे से देख रहे हूं, आज के दिन हर साल जश्न बनाया जाता है, मेटा जरा, मेरा बेटा, नमस्ते शुचा, तुम चाहते हो के पंदरा सो एकड़ की जमीन उसे मिल जाए, तो जमीन के मालिक से जाकर बात करो, आपके अलावा ये काम करने की जूरत किसी की भी नहीं है, आप बस अपना हिस्सा बोलिए, तुम्हें पता भी है किस से बात कर रहे हो, और तुम जानते हो हम किस के आदमी है, मादव भाई, अगर तुम्हें ये मन्जूर है, तो मादव भाई, तुम्हारी जान खेरात में बख्ष देंगे, जान लेना बख्षना उपर वाले के आथों में, जो भी हम खरीबों के साथ नाइंसाफ ही नहीं होने देंगे, आप कहें तो उन्हें भी कुछ दे देंगे, कुछ पैसे, बैचारे किसानों का पैसों से क्या सरोकार, उन्हें तो अपनी जमीन से प्यार है, लंबा सफर तै करके आएं, चाय पानी पी कर जाना, इतने सालों से तो तो तुम खौफ में जी रहे हो शुकर मानो, कि मादव भाई दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं, एक बात दिमाग में बिठा ले, अगर मादव भाई की पिनक गई, तो तेरे साथ तेरे खानदान का देट सर्टिफिकेट चाप डालेंगे, निकल यहां से, एक, आरे, औरे, गाट डालूँगा, अगर तुम्हारे डालाग खतम हो गया हो, तो आप तुम यहां से जा सकते हो, अब तुम यहां से जा सकते हो, इसकी तो मैं, आप आपो पाफ घ्टिकेंस ए हुआँ एक 15 है 강ई Cantonese सरह यह ए एक गांव के 600 परिवार सिर्फ एक आदमी के भरों से जिन्दकी जी रहे हैं तेरी चुर्रत कैसे हुई उन्हें धमकाने के और वो भी मेरी मौजूदगी में इसे देवा की रहम दिली ही समझ कि मैं आज तुझे यहां से जिन्दा वापस जाने दे रहा हूं बीस बर्सों से जो होता आया है अपसे नहीं होगा जाके बोल दे उसको क्योंकि देवा का बेटा अब वापस आ गया है काफी अर्सों से मैं जो करना चाहिए आता था आज वो तुमने करके दिखा दिया आज तुमने उन्हें उनकी आउकाद दिखाकर गांवालों का होसला और बुलंद कर दिया है तुम्हारे दिल में अपने लोगों के लिए जजबात देखकर मेरा दिल भर आया ह्आँ हम अब तक सोचते थी कि देवा एक डरपोक और कायर इंसान है लेकिन उसके साथ एक ऐसी हस्ती है जो हम सब की बस्ती उचाड सकती है जै तुम्हारी परवरे शेहर में हुई है गाहों तो पहली बार आना हुआ होगा ना मजा तो आ रहा है ना हाँ अगर मम्मी भी आ जाती है तो और मजा आता आंटी और अंकल को मिलाने का मेरे पास एक आइडिया है क्या तुम्हारी शादी कोई पसंद है क्या मतलब नहीं समझे गर्ल फ्रेंड हम एक थी कालेज में मेरे ख्याल से आप तो इसकी शादी भी हो गई है इसमें क्या बड़ी बात है मेरे तो पंद्राबीस बॉइफ्रेंड होने की बात हाँ मेरे पीछे इतने लड़के दीवाने हो के गूमते हैं आप तुम्हारी कोई गर्फरेंड नहीं है क्या मैंने सोना था कि शहर के लड़के काफी तेज होते हैं पर ये क्या है मुद्धी पर आते हैं जरा एक बात बताना कि तुम्हें किस टाइब की लड़की पसंद है अब चुकी मैं थोड़ा लंबा हूं तो मेरे हिसाब से कोई नाटी लड़की मिल जाया तो बहतर होगा खुद की हाई छे फिट के लड़की मांग दो फिट की ये कोई जोड़ी हुई क्या लड़की तुम्हाले टक्कर के उनीचे वनना सब मजाख उड़ाएंगे समझ जो कि नहीं और क्या खासियत होनी चाहिए थोड़ी पढ़े लिखी होगी तो अच्छा होगा क्या अच्छ अच्छने गई है और क्या ख्वाइश है चोटे खांदान की इकलौती लड़की होगी तो मेरी मा की अच्छे खिदमत करेगी एक नंबर के बेवकूफ हो अगर इकलौती लड़की हुई तो अपने पती के अनावा किसी के बारे में यह सोचेगी अगर बड़े परिवार से हुई तो बड़ों की इजट, छोटों से प्यार, सब का मान रखना, आता हुग उसे जिन्दगी में शादी सिर्फ एक ही बार होती है और अगर लड़की संसकारी हो तो परिवार में सब के दिल में वो अपनी जगे बना लेती है सही कह रही हो कि नहीं वैसे तुम्हारी और शाम की जोड़ी एकदम हीर रांजा के जैसी है पर तकलीफ क्या है क्या कहा इश्क वो भी उस चम्पू शाम के सा तापा करो ऐसी गफलत में कभी मत रहना अरे उससे ज्यादा खूबसूरत तो लंगूर होते है एक ही बनियान और लूंगी में अपनी जिन्दगी काट रहा है पता है नहीं दिन भर शरीर पर क्या लगाता रहता है खुश्ब हमने इंसे जमीन मांगी थी इन उन्हें इंकार कर दिया अब सजा मिलेगी पूरी बस्ती को जला कर राक कर देंगे कोई माई का लाल बुझा नहीं पाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बढ़ा है फॉल कर दो दो किर दो कर मेंदिय आको जाया कोई में पाट्रुल्ड! पिछले 20 सालों से मेरी हमेशा यही कोशिश रही कि हमारी आपसी रंजिश की वज़ा से गाउं और गाउं वालों का कोई नुकसान ना होने पाए इन्होंने अक्सर माहौल खराब करने की कोशिश की लेकिन इन्हें काम्याब नहीं होने दिया मैंने इनके कांटों का जवाब फूलों से दिया अगर कल रात हमारे आदमी उस गाउं में नहीं जाते तो पूरा गाउं खाक हो जाता किसानों ने अपनी जमीन का सोधा कर दिया है हो सकता है शराब के निशे में अपनी बस्ती को खुद आग लगा दी इन लोगों के घर में कोई नया शक्स आया है आग लगाने की तरकीब भी उसी की होगी ताकि बीमा कंपनी से मोटी रखम वसूल कर सके हेस्पी साब इनकी फिजूल की बातों पर भरोसा करके हमें दुबारा यहां मत बुलाईएगा वरना इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा माफी चाहता हूं देवाजी मुझे पता है कि बस्ती इन्हों नहीं जलाई है लेकिन मेरे हाथ बंधे हुए हैं सूरज भी दिन में निकल कर शाम होते ही रात की आगोश में खो जाता है पता नहीं यह सब बाते इनकी कब समझ में आएगी बस उसी पल का इंतजार है नमस्ते भाई मुझे तो लगा था कि इनके घरों को जलाने के बाद लोग हमसे मुकाबला करेंगे लेकिन ये तो औरतों की तरह शिकायद करने पुलिस टेशन आ गए अग तो सिर्फ बस्ती में लागाई थी इरादा तो उसी आग में सब को राह कर डालने का था मैं इंसान हो या हैवान है मुझे हैवान बोलने की हमत की तुने में क्या हो रहा है क्या हो रहा है क्या तो पीछे कि फोड़ा मुझे ये इस मैं लास्ट वॉर्निंग जाए जाए मैं भी आ रहा हूं मैं वो जंगली हाती हूँ जो अपने दुश्मन को अपने पैरों से रॉन दिया करता है अगली बार मेरे गाव की तरफ नजर उठा के भी देखा तो ये सर धर से अलग कर दूगा भाया जै कहां से आ रहे बटा रामू के बेटी के तब यह ठीक नहीं थी हम दोनों साथ में उसे ही देखने गए थे यहां का महौल ठीक नहीं है पता नहीं क्या अनहोनी हो जाए मैं नहीं चाहता मेरे दुश्मन को यह पता चले कि तुम मेरे बेटे हो मेरा खून हो मेरी बात मानो तुम शेहर के लिए रवाना हो जाओ फिलहल यही सही है यहां जैसे ही सब ठीक हो जाएगा मैं तुम्हें बुला दूँगा जैसे आपको है पबा पता नहीं उस लंबू ने मेरी हिरोइन पर क्या जादू किया मुझ जैसे एंसम को छोड़ के जा रही है वो तुम्हारी वज़ेसे नहीं जा रही है जै उसे नौकरी दिलाने वाला है चोटू एरशाद अच्छा बता तेरी हाइट किया है वो जूता पैंता इसलिए मेरे से लंबा लगता है अरे अकल से पैदल वो कुर्सी पे बैठ गया तो भी तुझसे लंबा होगा हाइट में तू फेल है तो फेर स्माइल का क्या लेने देना है क्यों नहीं है स्माइल ही बैठ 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 मेरी एक भी तारीफ नहीं गया है उस दिन गोरिला के साथ सेल्फी ली थी उसमार्ट कौन था मैं तो फिर दोनों की जोली में एक पॉइंट आगे यहां पे कोई कुईज कॉम्पिटिशन चल रहा है तू एक काम कर लड़क लड़कौन पैदा हो गया वो वो कौन होगा आखर कौन है वो देवा का खून देवा का बेटा अब हमें हुश्या रहना होगा भाई वो मारने के रादे से आया तो हम मेंसे कोई नहीं बचेगा मैंने उसकी आखों में तूफान देखा है हम चाहकर भी उसका बाल बाका नहीं कर सकते हैं वो कहां रहता है? वो अपनी मा के साथ मुंबई में रहता है बरसो बात-बाप से मिलना आया है उसका जिन्दा रहना हम सब के लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो सकती है जल्दी उसका काम तमाम करना होगा जाओ उस मुसीबत को जड़ से खत्म कर दो मुझे भूल मत जाना इसके पास कोई काम ही नहीं है बीना मैं फर्मान लेकर आया हूँ इतना वाक नहीं है मेरे पास जल्दी जल्दी बखो जब चांदनी रात में तेरी याद आती है अब पकाएगा तब दिल की धड़कन एक ही बात बताती है कि जब तक है जान मैं तीर तू कमान चाहे तू मेरी बात मान या ना मान तेरी जुल्फों से जूला जूलने की इस आशिक की तमन्ना है 31 फरवरी का मूरत है चलो शादी कर लेते हैं अब तुमसे दूर नहीं राज आता I love you I love you I love अब तक तो मुझे सिर्फ शक था पर अब यकीन हो गया सुधर जाओ अरे बेटा जाने से पहले सबसे मिल तो ले पता नहीं आशे देख रहे हो ना जै जाने के लिए किना चट पटा रही है चलता हो बापा पहुचकर खात लिखूंगी सब अपना खयार रखना इस उमर में भी आप एकदम परी लगती हैं प्लीज अपनी खूपसूरती का राज मुझे दे दीजे ना शौक से पहले देखो जो आप इस के लिए तैयार हुआ के नहीं जाओ वीना क्या गाउं में आज भी खून खराब अ होता है कैसा खून खराबा अब सब लोग एक दूसरे को समझ कर चलते हैं अब सब लोग प्यार की बोली बोलते हैं गुद मॉणिंग सब गूर माम आजयो आई किशोर्स ये है वीना हेलो और वीना ये ये तुम्हारा कैबिन सार हम वो नई आड बनानी है ना उसके लिए हम डिसकेशन कर रहे थे अब असल में वो और क्या बात हो ली थी असल में वो नई है न यहां पर इसलिए मैं उसे काम समझा रहा था सर तुम्हें किसने का आगे हुएं काम सीखने आई वो सिर्फ अपने टाइम पास के लिए बहतर होगा कि तुम अपने काम पर द्याने सर उसकी बातों में तो जादू है, दिल करते उसे हटू ही नहीं वो इसी तरह कुत्ते, बिल्ली, गाए, भैं सबसे बाते करती है अब तुम फैसला कर लो कि तुम एक जानवर हो या पड़े लिखे इंसान अब अपने कैबिन में बैठो और काम करो, और उसे डिस्टरब मत करना है किस से मिलना है हम लोग पास के महले से आएं, मंदिर का चंदा लेने फिलाल मालीक घर पर नहीं है, थोड़ा इंतिजार कीजिए हम पास के होटल में नाश्टा करके आते हैं उस पे हमला ये सोच कर करना कि वो बचने ना पाए अगर वो गल्ती से बज़ गया, तो हम में से कोई नहीं बचेगा आज उसकी मुलाकात मौन से होगी उसे अंदर जाने दो मालिक कुछ लोग मंदर के लिए चंदा मांगने आया थे, वो पास के होटल में नाश्टा करने गया है तो गाड़ी निकल, छोटे मालिक, चलो यह से चलते हैं मेरी बात मालों वो आस-पास ही होगा सामने क्यों नहीं आता, गाड़ी में बैठिये, चलिए उसे हम बाद में देख लेंगे, उसका अकेला सामना नहीं कर सकते आप यहीं गाड़ूंगा उसे चलिए, चलो, आज़ा, अंदर बढ़ा, चलिए बढ़ो आज़ा आज़ा उसे खत्म करने तीस लोग गए और सिर्फ तीन ही लोटे मुझे पता यह कैसे हुआ पलक छपकती सबको मार दिया उसे खत्म करना इन बच्चों का खेल नहीं है उसका सिर काट कर चाराए पर टंगाऊंगा ताकि और कोई सिर उठाने की हिमत ना करें इन लोगों का बुरा वक्त आगया है, मैं यहां से कट लेता हूँ हलो वीना हलो मेरे घरवाले मेरी शादी करवाना चाहते हैं उन्होंने एक लड़का भी पसंद कर लिया है लेकिन मैं जैसे मोहबत करती हूँ बाई, जल्दी बैठो वापस मत आना आजा किसी ट्रक को ठोक देना कुछ भी कहो, लड़का मुझे बहुत पसंद है एक को चूरन दिया, दूसरा आ गया बैडला कीच खराब है बेटा मैंने वीना का रिष्टा तैय करती है वीना तुम्हारा होने वाला दूला अमेरिका में नौकरे करता है शादी के बाद तो तुम भी वहीं रहोगी अपनी जिंदगी खुशी से जीना अंकल खुशी इस बात से जाहिर नहीं होगी कि लड़का अमेरिका रहता या कई और उसे असली खुशी तब मिलेगी जब उसे अपने मन मुताबिक लड़का मिलेगा शादी को एक गुड़े गुड़ियों का खेल नहीं है जो कुछ पल के बाद खत्म हो जाए ये एक ऐसा बंदन है जिसमें लड़की को अपनी जिन्दगी एक अंजान के साथ गुजारनी होती है वीना बेहदी प्यारी लड़की है करोडों में एक वो खुश तब रहेगी जब वो किसी ऐसे लड़के से शादी करे जो उससे बेंतिया महबत करता हो वीना बेटा हमारी भी ख्वाइश है कि वीना हमेशा खुश रहे लेकिन आज के माहल में ऐसे लड़के मिलते कहा है तुम किसी को जानते हो तो बताओ वीना मुझे सिर्फ एक मौका दो तुम्हें अपने दिल में बिठा कर रखूंगा कि बढकराणा को अचा है हृँ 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 getting व कैसे हैं बड़ता मैं चीखो लक्ष्मी कैसे हैं आप मैं ये सोचकर चुदा होई थी कि इन हैवानों के साथ रहकर आप भी इनी की तरह हो जाएंगे आपने उस गुना की सजा भुग दी जो गुना आप से कभी हुआ ही नहीं था मुझे माउफ कर दीजिए भले ही मैं आप से दूर रही लेकिन मैंने आपके बेटे को बिल्कुल आप ही की तरह बनाया है उसे मोहबत लुटाना सिखाया है बिल्कुल आपका हमसाया है अगर आप चाहें तो मुझे सजा दे सकते हैं भाईया उन्होंने तुम्हारे साथ जो किया उसका बदला लेने का वक्त आ गया है उन सब के सिर काट के उनके खून से आपके पैरगा भी शेक करूंगा करीम भाई करीम भाई अरे खाना खाके तो जाओ करीम भाईया अरे चाहलो करीम भाईया मैं आपसे एक खास बात करने आये हूँ जिस खून खराबे को आपने रोकनी की कोशिश की है वही दहशत अब दुबारा शुरू हो गई है इसे अन्जाम दिया है आपके बेटे जैन मुझे डर है कहीं कोई अन्होनी ना हो जाए इसलिए मेरी सला है कि आप भुश्यार रहें अच्छा तो मैं चलता हूँ जजमान जाकर शादी के वस्त्र पहन कर आईए इधर ओ इधर आओ हम अंदर पहुंच चुके हैं भाईया पहले उसके परिवार को मारेंगे और बात में उससे उसके जिन्दा रहते हुए उसके परिवार को चुना ना मुम्किन है सबसे पहले उसका सरधर से आला कर दो झाला कर दो हुग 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 हुख और तो को अंदर ले जो सब लों अंदर चलो जल्दी करो चलो चलो ये लो है कि अग ईफ दो उंग फर जब घप हम इस हा इस हते फर राफ हुआ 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 हु क्यार वार मा! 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 अन्हां! अन्हांट! मा! लटाख, है लटाख. माँ की मौत के लिए जिम्मेदार एक भी शक्स जिन्दा नहीं बचेगा। अपने उसूलों और आधर्शों की जो दीवार आपने खड़ी किये, आज उसे तोड़ दीजे, पापा। जिस बीमारी का बरसों पहले इलाज हो जाना चाहिए था, आज मैं उसे जड़ से उखार दूगा। भाईया, आज कुछ मत बोलिए, आप अंदर जाईए। मालिक बरसों पहले आपने हमें रोक दिया था, महरबानी करके आज हमें मत रोकिये, आप छोटे मालिक का कहा मान लीजिए, मालकें के खोन का बदला महादर्फ के पूरे खांदान को मिटा कर लेंगे। कौन सा गुना किया था जो तुझ जैसा बेटा पैदा हो। तेरी मा तेरे साथ मुझ से अलग हो गई, ताके इस गंदे माहूल का साया तुझ पर ना पड़े। तेरी मा का खाथ था कि तेरी जिंदेगे में सिर्फ खुश्याई हो। लेकिन तुने उसका खाथ पूरा नहीं किया। यस खुन खराबे की वज़े से वो यहां से गई थी। तुने यहां कर उसी को दोहराया। और उसी की शिकार आज तेरी मा बन गई। पता होता तेरे आने से ऐसे खुन की नदिया बहेंगी। तो मैं तुझे यहां कता ही नहीं आने देता। अगर मुझे पता होता कि तेरे आने से लटा की जान चली चाहेगी। तो मैं तुझे इस दुनिया में आने ही नहीं देता। लटा के बदले अगर तुझे खोना पड़ता तो मुझे घम नहीं होता चला जा यहां से बहुत दूर और दुबारा कभी अपनी शकल मत दिखाना मेरी चिता को मुखागनी देने भी तुझे आने की जरूत नहीं चोटे मालिक रुक जाएए मत जाएए जाने दो बेटा जिसने अपने खुस्से के लिए अपनी मा की पर्वा नहीं की वो तुम्हारी क्या पर्वा करेगा मैं नहीं चाहता कि कल तुम्हारा भी हाल इसकी माच ऐसा हो जाने दो इसे झाहता कि भी है मेरे पापा के लवज उस दिन मुझे तीर की तरह चुबे थे पर उन्होंने हाकिकती बया की थी मेरे वहाँ जाने से माहौल बिगड़ गया खुन खराबा लड़ाए जगड़ा आम हो गए इसलिए मैं गाउच छोड़के इटली चला गया सोचा मेरे जाने से सब ठीक हो जाएगा लेकिन मेरा ऐसा सोचना बिलकुल गलत था हाला अतबच से बत्तर होते चले गए समझने हारा था कि इस खुन खराबे को कैसे रोका जाए तब ही एक दिन मेरी मुलाकात तुम से हुई तुम से मिलने के बाद ऐसास हुआ कि तुम्हारे गाम का माहौल भी मेरे गाम से कुछ अलग नहीं है वहां भी लोग खुन के प्यासे है उसके बाद मैंने यहां आने का इरादा किया और यहां के सब को बदलने की कोशिश की अगर आज मेरा परिवार अतना खुश है तो उसकी वज़़ा सर्फ तुम हो जाए मुझ पर एक एहसान करोगे तुम यहां से चले जो जाए यह मैं इसलिए नहीं कह रही हूं कि तुम मुझसे शादी नहीं कर सकते अगर किसी को भनक भी लगी कि तुम देवा के बेटे हो तो यह लोग तुम्हें जान से मार डालेंगे मैं जिसी रादे से यहां आया था उससे पूरा करके ही जाओंगा बिटा जैव मुझे नहीं पता कि तु यहां किसे रादे से आया है लेकिन हम सब की यह खौईश है कि तु इस घर का दामाद बने हमारी बेटी मांसा में हमारा खून है लेकिन गुड़ नहीं इसे सही खलत की पहचान है अगर तुम्हें यह रिश्टा मनजूर हो तो अपने घरवालों से बात करो बाकी मैं समाल लूँ हूँ यह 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 तुमने कर दिखाया मिया तुमने है सब को लपेटे में लिया और जो चाहा था वो हासल किया अब शहजादी हुई तुम्हारी यह मुम्किन नहीं है प्रताप जी आखिर क्यों क्योंकि मैं उनके दुश्मन देवा का बेटा हूं वे गाड़ी रोक यह किन खयालों में खोया हुआ है जो तुच चाहता था आखिर तुने वो हासल तो कर लिया मांसा की शादी में वो शक्स से करवाना चाहता था जिसका खून गरम हो और वो दुश्मन को अपने पैरों की धूल समझता हो लेकिन तू तो समझोता करना चाहता है कुछ पल के लिए क्यों न हम मांसा को भूल जाएं वो क्या गरत है आप दुश्मन से बदला जरा समझाएंगे आप मुझे उस शक्स से सक्त नफरत है जो खुद की हिफाज़त नहीं कर सकता मर्द वो होता है जो अपनी आन के लिए अपनी जान को भी दाओं पे लगा दे समझा असली मर्द किसी हत्यार का महताज नहीं होता उसका हाथ ही एक जानलिवा हत्यार होता है उदर देख मर्दों की फौज मासूमों की जान लेने को आप मरदानगी कहते हो अरे ये कौन से बाबा अदम की जमाने की बात कर रहे हैं आप ये कायरों का काम होता है असली अच्छा ऐसा है क्या है चल दिखा फिर देखा जब से बड़ी-बड़ी हांक रहा था शकल तो देखो मर्दानगी की बात की तो ठंडा पड़ गया तुम ने दुश्मन से हाथ मिलाने का मश्वरा दिया मैंने तेरा मश्वरा मान लिया लेकिन जिस मर्दानगी का मैंने जिक्र किया वो तुझ में है क्या इसको दूल चटा देना इङ इह इङ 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 रहा प्पाँ और झाँ और भॉख झाए झाए! अाँ! अईप, प्खाँ! प्ख़ प्ख़खऑँ झाए! जहा झाए! हटफ झाए! आपने जो कहा है वो मैंने करके दिखाया अब जो मैंने कहा है वो करके दिखाईए नजाने मेरे सारे बंदे कब तक ठीक होंगे हो सकता है कुछ उम्र भर ठीक ना हो लेकिन तू मेरी नजरों में च्छा गया मुझे तुझ जैसे शेर की ही तलाश थी जुबान देता हूं कि मांसा सिर्फ तेरी होगे बस मेरा एक काम करते उस गाओं के अंदर मेरा एक जानी दुश्मन है जिसकी मौत मेरे इंतकाम को पूरा करेगी उसे खत्म करके मेरे सीने की आग धंडी करते उम्रभाब तेरे कदमों में पढ़ा रहूंगा तुम सुधरोगे नहीं तुमारी फित्रत ही ऐसी है वो शक्स जिसने तुम्हें मूत और जवाब दिया जिसने तुमारी रातों की नीन्द हराम कर दी वो कपकाम मर चुका है वो बदल गया है वो ना अब किसी पे हाथ उठाता है ना ही किसी पे पलटवार करता है बस वो प्यार करना जानता है नफरत वो भूल चुका है उसे सिर्फ प्यार लुटाना आता है और वो ही प्यार लेके वो तुमारे पास आया है और वो तुमारी नजरों के सामने खड़ा है जिस दुश्मन को मैं ढूनता फिर रहा था वो वो तु है चाचा चाचा सुनिये पिजाच चाच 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 रुप जाए यह तो क्या कर रहा है मादा भूछ रहा है तो इस से पुछे कि यह यहां कैसे आया हमारा दुश्मन है यह जिसे हम परिवार में शामिल करने की सोच रहे थे वो तो हमारा पूरा परिवार ही खत्म करने आया था बड़े पापा प्लीज आप कुछ क्यों नहीं कर रहे उन्हें रोकिये न प्लीज न जाने तुने हमारे परिवार के कितने ही लोगों को मौत की निन सुला दिया भाया भाया आप उन्हें रोकिये न प्लीज तुझे खत्म करने के बाद मैं तेरे बाप को भी तड़पा तड़पा कर मारूगा आप कर भी बाल ठाओ वाद को अगर मैं पुराने जय में तब्दील हो गया तो इस गाव का एक भी शक्स जिन्दा नहीं बचेगा तुने मेरी मा का कतल किया फिर भी मैं तेरे परिवाल के लिए प्यार का फर्मान लेके आया तुने मुझे मेरे पापा से जुदा किया मेरे प्यार से जुदा किया फिर भी मैं तेरे पास प्यार की सौगात लाया लेकिन कब तक कब तक लोग तेरे जुल्मों को सहेंगे मैंने अपने बदले की आग को भूलकर उस गाव को छोड़ा ताकि वहाँ शान्ती रहे लेकिन तुझे ये मन्जूर नहीं अगर मैंने ये तलवार चलाई तो हर तराफ खून बाएगा और आखिर में बचेगी तो सिर्फ ये तलवार और लाशों का धेर ये खून खराबा छोड़ो और प्यार करो तो प्यार दोगे तभी तो दुनिया से तुम्हें प्यार मिलेगा अब भी अगर तुझे लगता है कि मुझे मारने से ये दुश्मनी खतम हो जाएगी तो उठा तलवार मादाव ये हमारा बंदा नहीं है ना ये हमारा दुश्मन है ये हमें खत्म करने आया था फिर इसने तेरी इफाज़त उस वक्त क्यूंकि जब देवा के आदमी तेरा कतल कर देना चाहते थे आज तक सारा गाओ इस घर के लोगों से डरता आया है उनसे खौफ खाता आया है कभी कोई ऐसा शक्स देखा जो डर से नहीं बलकि प्यार से हमारी इज़त करता हो तुश्मन का बेटा होने के बावजूद इसने हमारी इ आपका कहना सदुश्मन है बिना खौफ हमारे साथ रहा इसे ना हमारे जान से मतलब है और नहीं हमारी जायदाद से इसे सिर्फ एक चीजगी है प्यार सिर्फ प्यार चाहिए किया हम खुद को बदल कर इसे प्यार नहीं दे सकते कि दूश्मन के खर में रहने के पावज्यूत इसने हमें नुखसान नहीं पहुंचाया यह कोई आम इंसान नहीं यह अमन का फरिष्टा है जिस राज से हम भटक गए हैं इसने वो रा दिखा दी यह सच में इस गाऊं में नहीं इस गाऊं में भी एक मर्द है कि अजए जए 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 है नहीं यह क्या कर लें बाबा जो खाब मैंने देखा था आज तुमने उसे हकीकत में बदल दिया बेटा तुमने वो कर दिखा है जो इतने सालों से मैं करना चाहता था मुझे तुछ पर बहुत गर्व है बेटा मैंने तो यही सोचा था कि अगर हम लडाई छोड़ दे तो यह जबी खुद बखुद पीछे हट जाएंगे लेकिन मेरी सोच घलत थी इंसान को हालात के साथ बदलना पड़ता है जो तुने कर दिखाया नफरत को प्यार से कैसे जीता जाए वो तो कोई तुझ से सीखे बेटा तुँ वाकई महान है बाबा यह क्या कह रहे है आप तेरी म महबत तेरा इंतजार कर रही है उसे और इंतजार मत करवा जा बेटा है अब भी लड़के वालों को भगाने का इरादा है क्या अब ज्यादा ड्रामा मत करो जल्दी बोले मुस्तष्यादी करोगी नहीं हुआँ हुआँ